हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ-महिमा।
फिर स्किन की भी बहुत बड़ी समस्या है। तो बहुत बड़ी जो समस्या है उसका जो मूल कारण, बड़ा जो कारण है वो है वायु प्रदूषण, जहरीली हवा है। तो इसीलिए कोई परमानेंट यदि साधन देखें, आज के समय में भी आर्टिफिशियल तरीके से सारे उपाय कर रहे हैं ना। कोई आप देखते हैं हेलीकॉप्टर से छिड़काव करते हैं जल का, वो कितने दिन तक रहता है प्रभाव? सप्ताह भर, पंद्रह बीस दिन, उसके बाद तो फिर वैसा ही। क्यों? क्योंकि इतनी जनसंख्या है, छोटा सा देश और इतनी जनसंख्या, चारों ओर व्हीकल्स हैं, पावर प्लांट है, फैक्ट्रियां हैं, उससे जहरीली गैसें निकल रही हैं। अब हवा को प्रदूषित करने वाले चार तत्व हैं। पहला है जहरीली गैस, जिसमें S O two, N O two है, सी एफ सी है, हाइड्रोकार्बन है, फिर सी ओ है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, फिर सी ओ टू है। जो पेट्रोल डीजल जलाते हैं ना, उससे अत्यधिक मात्रा में ये सारी गैसें निकलती हैं और ये ग्रीन हाउस प्रभाव गैसें हैं, अम्लीय वर्षा पैदा करने वाली गैसें हैं। जो सी ओ है, कार्बन मोनोऑक्साइड, वो किससे निकलती है? पेट्रोल जो फूंकते हैं, जलाते हैं, डीजल है, जो जीवाश्म ईंधन है, फिर जो सिगरेट पीने वाले, उससे भी कार्बन मोनोऑक्साइड काफ़ी मात्रा में निकलती है। और ये गैस चूंकि वातावरण में कम समय तक रहती है, इसलिए जो ऑक्सीजन है ना, उसके साथ बॉन्ड बनाकर ये सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाती है। तो सी ओ टू की मात्रा बढ़ गई, ऑक्सीजन की मात्रा इसलिए घटती जा रही है। साथ में जब ये गैस हमारे अंदर जाती है सी ओ, तो हमारे रक्त में जो आर बी सी है उसमें हीमोग्लोबिन के साथ बॉन्ड बनाकर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन ये बना लेता है और शरीर में भी वैसे ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाकर ये सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे हमारे अंदर भी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। इससे फिर सिर दर्द, इससे फिर श्वास की समस्या, हार्ट ब्लॉकेज, ये बहुत सारे स्ट्रेस, तनाव, इंसोम्निया, हाइपर इंसोम्निया है, अनिद्रा की समस्या है। तो बहुत सारी समस्या जो है वो इन गैसों के कारण से। फिर दूसरा है धूल के कण हैं, आप जब गाड़ी चलती हैं तो देखते हैं ना, छोटे-छोटे धूल के कण पार्टिकल्स उड़ते रहते हैं। तो ये जो 10 माइक्रोमीटर है, 10 माइक्रोमीटर से जो छोटे साइज है वो करीब एक सप्ताह से लेकर महीना तक बना रहता है हवा में। कितने साइज का? 10 माइक्रोमीटर से जो नीचे का है वो एक सप्ताह से महीना तक बना रहता है और श्वास के माध्यम से वो कहाँ जाता है? हमारे अंदर जाता है। तो ये बहुत ही घातक है। इस कारण से आजकल अस्थमा की समस्या, और अस्थमा अब केवल मनुष्यों को ही नहीं बल्कि वृक्षों को भी हो गया है। हो गया है कि नहीं हुआ है अस्थमा? आप रोड के किनारे देखिए, जितने भी पेड़ पौधे हैं, वृक्ष है, उनके जो जहाँ से भोजन बनाता है, क्लोरोफिल है जो है प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया करता है, उसमें उनके छिद्र में स्टोमेटा में चिपक जाने से भोजन ही नहीं बना पाता, तो पत्तियाँ सूख जाती है ना, जिसको नेक्रोसिस बोलते हैं, काले काले धब्बे आ जाते हैं, सूख रहे हैं। तो वृक्षों को भी अस्थमा की समस्या हो गई है। तो ये है धूल के कण। फिर वैसे ही क्या है, जो धातुओं के कण हैं, जिसमें लेड है, शीशा है, जिसमें आ, पारे हैं, लोहा है, इसके भी बारीक जो कण हैं जो हम उपयोग करते हैं, ये सारे निकल निकल कर, लेड आप देखें ना, जो डिस्टेम्पर होता है पॉलिश, उसमें मिलाया जाता है पूरा चूर्ण इसका, और वो धीरे धीरे जैसे पुराना होता है हवा में उड़ता रहता है और वो हमारे श्वास के माध्यम से अंदर आता है। उसके कारण से फिर आँखों में जलन, आँखों की रोशनी चली जाती है, रेटिना में दिक्कत आती है, फिर श्वास की समस्या होती है। चौथा है हवा को प्रदूषित करने वाले तत्व, वो है माइक्रोब्स, सूक्ष्म जीव, माइट्स, जिसमें कोरोना है। कोरोना कहाँ से आता है? चाइना से। वहाँ से तो आ गए, अब कहाँ पहुँच रहे हैं? किसके माध्यम से पहुँचता है? हवा से आता है ना। तो जितने भी सूक्ष्म जीव हैं, कोरोना जैसे वायरस है, अन्य और जो फंगस आदि है, वो भी हवाओं से एक स्थान से दूसरे स्थान उड़ते रहते हैं, हमारे शरीर में चिपक कर पहुँचते रहते हैं। फिर वैसे ही बैक्टीरिया भी है, हाथों से चिपक कर या अन्य और हवा आदि के माध्यम से वो सारे उड़ते रहते हैं। तो ये चार तत्व क्या क्या है? पहला, हवा को दूषित करने वाले, पहला क्या है? जहरीली गैस है। दूसरा, दूसरा क्या है जी? बहनें बताइए।
धूल के कण है, डस्ट पार्टिकल्स। तीसरा लेड है, हाँ, जो खनिज पदार्थ है। चौथा माइक्रोब्स है, सूक्ष्म जीव, जिसमें वायरस है, बैक्टीरिया है, छोटे-छोटे और कीड़े देखते हैं आप। तो ये चार तत्व हवा को प्रदूषित करते हैं और वो हवा हम 24 घंटा ले रहे हैं, हर व्यक्ति ले रहे हैं, चाहे भारत में हो या भारत से बाहर, चाहे वो किसी भी मत पंथ समुदाय से हो। कोई भेद कर सकता है क्या? नहीं कर सकता ना कि पाकिस्तान से हवा आ रही उसको लेना ही नहीं है। कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, वो तो लेना ही है। जैसे शुरू में ही बताया था कि भाई यहाँ ठीक नहीं तो वहाँ 50 मीटर 500 मीटर जाकर श्वास ले लेंगे, संभव नहीं है। तो इसीलिए सबसे अधिक प्रभाव किसका है? हवा का है। सबसे बड़ा आहार क्या है? हवा है। समझ आया जी? फिर अब देखते हैं, ये तो आहार के बारे में बताया, आवश्यकता आपको बताया कि सबसे अधिक आवश्यकता हवा की है। वो हवा आज धीरे-धीरे दूषित होती जा रही है। उसके लिए परमानेंट साधन हमारे ऋषियों ने क्या बताया? यज्ञ बताए, Agnihotra. इसीलिए कहा यज्ञो वै श्रेष्ठतमम कर्म। क्या कहा? यज्ञो वै श्रेष्ठतमम कर्म। यज्ञ सबसे श्रेष्ठतम कर्म है। आप यहाँ पर बैठे हो या इस भारतीय संस्कृति, इस योग की परंपरा, यज्ञ की परंपरा से आप अब जुड़ चुके हो, तो इसका लाभ आपको मिलेगा कि अन्यों को भी मिलेगा? सबको मिलेगा। यहाँ पर अभी बैठे हैं तो इसका लाभ किनको मिल रहा है? सबको मिल रहा है। हाँ, हम सबको, है ना? तो आप सभी को इसका लाभ मिल रहा है ना? अन्य लोगों को मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है। लेकिन हवन ऐसा है कि यदि यहाँ पर एक छोटा सा हम लघु हवन करते हैं, उसका लाभ आप यहाँ बैठे हैं तो यहाँ जितने अन्य हैं जिनको आपसे मतलब ही नहीं है, अपने अपने काम में लगे हैं, उनको भी हम दे रहे हैं और वो ज़बरदस्ती ले रहे हैं, क्योंकि आवश्यक है, छोड़ नहीं सकते, है ना? तो इसीलिए इसको श्रेष्ठतम कर्म कहा। और इसका प्रभाव पता है कितना पड़ता है? एक हवन हम 7 से 10 मिनट करते हैं, उसका प्रभाव 4 किलोमीटर तक पड़ता है। कितना? 4, क्योंकि ये सूक्ष्म तत्व है वायु। अब सूक्ष्म के बारे में मैं चर्चा करता हूँ कि जो जितना सूक्ष्म होता है उतना ही पावरफुल होता है। जैसे ईश्वर है, ईश्वर को देख सकते हैं क्या? नहीं। कोरोना को नहीं देख सकते। फिर कैसे पता चला कि ऐसे कांटेदार हैं, ये है? देख सकते हैं ना, देख सकते हैं, लेकिन खुली आंखों से नहीं। किससे देख सकते हो? माइक्रोस्कोप से। लेकिन ईश्वर को उससे भी देख सकते हो क्या? उससे भी सूक्ष्म है ना। तो हमसे सूक्ष्म कोरोना है, कोरोना से सूक्ष्म ईश्वर है। और इसलिए संपूर्ण सृष्टि को किसने बनाया? ईश्वर ने बनाया है। तो जो जितना सूक्ष्म होता है, ईश्वर सूक्ष्म है ना, आप उसको किसी से ऐसे मैप नहीं कर सकते हो, दिखा नहीं सकते हो। तो सूक्ष्म होने के कारण से वो क्या है? सृष्टि के निर्माता है। फिर वैसे ही आकाश है, आकाश को देख सकते हो जी? देख सकते हो? किसने कहा देख सकते हैं करके जी? कहाँ है आकाश? बताओ जी, देख सकते हो? नहीं पता है। अभी कहाँ बैठे हो? धरती, धरती कहाँ है? आकाश में। तो आकाश को हम देख नहीं सकते, ठीक बोल रहा हूँ? आकाश को हम देख नहीं सकते हैं, पकड़ सकते हो क्या? छू सकते हैं? नहीं सकते। क्यों नहीं छू सकते? क्योंकि सूक्ष्म है, है ना। स्थूल होता तो हम पकड़ सकते हैं, देख सकते हैं। सूक्ष्म होने के कारण से हम उसको देख नहीं सकते, ना उसको पकड़ सकते हैं। और इसीलिए सूक्ष्म होने से क्या है, आकाश भी पावरफुल है कि नहीं है? कैसे है? सारी दुनिया, जितने भी तारे सितारे, नक्षत्र, उपग्रह, गैलेक्सियां, नेबुला कहाँ टिके हैं? आकाश में ही ना। तो आकाश के अंदर उतना सामर्थ्य है, भार है कि संपूर्ण ब्रह्मांड जिसको बोलते हैं उसको लोड को लिए हुए हैं। हमारे अंदर सामर्थ्य है नहीं, हम तो और दूसरे ऊपर बोझ बने हैं कि नहीं बने हैं? बने हैं। तो आकाश भी सूक्ष्म होने से क्या है, पावरफुल है। फिर वैसे ही हवा, हवा भी क्या है, सूक्ष्म है कि नहीं है? पकड़ सकते हो, देख सकते हो, तो फिर कैसे पता चलता है कि हवा है? महसूस करते हैं ना। यहाँ पर आपको महसूस हो रहे हैं, हम्म, पता चल रहे हैं हल्का हल्का, तो श्वास ले रहे हैं, इससे पता चल रहा है कि यहाँ हवा है, है ना, नहीं तो यहाँ बैठते नहीं अभी हम। तो हवा को हम देख नहीं सकते, पकड़ नहीं सकते, लेकिन महसूस कर सकते हैं। क्यों?
हाँ, सूक्ष्म है। अंतिम में सूक्ष्म होने के कारण से चीज दिखाई नहीं देती। तो इसीलिए हवा भी क्या है, पावरफुल है कि नहीं है? है। हवा एक क्षण के लिए रुक जाए तो संसार रुक जाए, जो जहाँ है वहीं पर ही लेटे रह जाएंगे, बैठे रह जाएंगे। तो इसलिए हवा प्राण देने वाली है, हमको चलायमान गतिमान देने वाली है। तो वो हवा फिर चार प्रकार की है। पहली है दूषित हवा। क्या है? दूषित, जहाँ पर ये सारे बड़े, अ, शहर है, महानगर है, जो एनसीआर है, तो ये दूषित हवा है। दूसरा है सामान्य हवा, उससे थोड़ी सी अधिक जो गांव है ना, यहाँ का जो वातावरण है जहाँ पर कम प्रदूषण है, तो वो सामान्य हवा जो अधिक हमारे लिए नुकसानदायक भी नहीं है, ऐसी हवा। फिर उससे उच्च हवा कहाँ की है? इधर थोड़ा सा और आगे बढ़ो, है ना, हरिद्वार ऋषिकेश के ओर, तो वहाँ और शुद्ध हवा आपको मिलने वाली, औषधि हवा, पेड़ पौधों से, नदी तालाब है ना, झरनों से। फिर उससे और उच्च हवा क्या है? ये है, हाँ, क्योंकि उसमें हम क्या करते हैं, औषधीय तत्वों को और हम उसमें क्या कर दिए, ऐड कर दिए, कर दिए ना। हवन जब करते हैं तो उससे सारे जो अलग-अलग फाइटोकेमिकल्स निकलते हैं, उसमें गैस निकलती हैं ऑक्साइड के रूप में, उसमें आ, अन्य और एरोमिक उसमें जो एरोमा है, वोलेटाइल कंपाउंड्स हैं, वो निकलते हैं। तो ये सब जब उस हवा में मिला देते हैं तो उस हवा का जो सामर्थ्य है वो अनंत गुना हो जाता है। ठीक है जी। तो ये चार प्रकार की हवा है। उसमें श्रेष्ठ हवा कौन सी है? हवन वाली। जब उसमें हम और अलग से उसमें हम औषधि द्रव्यों को मिश्रित कर देते हैं, प्राण वायु को, औषधि वायु को हम जब उसमें सम्मिलित कर देते हैं। फिर है जो हवा है, उस हवा में हम हवन करते हैं तो हवन करने से क्या-क्या चीज़ें निकलती हैं? तीन चीज़ें निकलती हैं, आप नोट कर लो, ये बताने के लिए, समझाने के लिए काम आने वाला है। पहला है ऊर्जा निकलती। क्या निकलती है? ऊर्जा। क्यों? क्योंकि हम उसमें मंत्र बोलते हैं, उसमें हम एक सात्विक भाव रखते हैं, तो मंत्रों का एक अलग ही प्रभाव है, उसकी भी चर्चा करेंगे। तो एक सात्विक ऊर्जा तैयार होती है, पॉजिटिविटी एनर्जी तैयार होती है और वो हमारे चारों ओर ओरा के रूप में काम करती है। आप देखते हैं कई जो है, पहले जब लोग घर से बाहर निकलते थे तो मंत्र जाप करते थे अपने साथ, जो है ना, कोई ना कोई गायत्री मंत्र है, महामृत्युंजय को वो उच्चारण करते, अभी भी करते हैं ना, जब संकट की घड़ी आती है तो करते हैं, याद करते हैं कि नहीं करते हैं। तो वो भी एक बहुत बड़ा हमारे साथ संबल का कार्य करता है। किसी मंत्र को यदि हम स्मरण करते हैं तो एक तो ऊर्जा निकलती है, सात्विक ऊर्जा। दूसरा है पार्टिकल्स निकलते हैं, जिसको बोलते हैं एन आयन, ऋण आवेशित कण, ठीक है जी। और तीसरा है गैस निकलती है, जिसमें एथिलीन ऑक्साइड, प्रोपिलीन ऑक्साइड, कई इसमें बोलते हैं, रिसर्च किए एक जर्मन वैज्ञानिक उल्रिच बर्क, वो बोलते हैं कि इसमें फार्मेल्डिहाइड गैस निकलती है। तो ये गैसें निकलती हैं। अब देखते हैं इसमें जो पार्टिकल्स हैं, कौन सा बताया, एन आयन, ऋण आवेशित। जहाँ पर अत्यधिक प्रदूषित जगह है ना, वहाँ पर कौन सा कण होता है, कैट आयन, धन आवेशित कण। तो आप शहरों में जाओ जहाँ पर अत्यधिक प्रदूषित जगह है, तो वहाँ स्वास्थ्य हमारा बढ़ता है कि घटता है? घटता है ना। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जहरीली गैसें है, साथ में धूल के जो कण है ना, उसमें धन आवेशित कण पाया जाता है, वो इतना सूक्ष्म होता है, 2.5 जो बोलते हैं, जो 1.0 में है, बहुत ही सूक्ष्म। हाँ जी, तो वो हमारे श्वास के माध्यम से जाकर हमारे ब्लड में जो सीरोटिन की मात्रा है ना, उसको बढ़ा देता है, और बढ़ाने से हमारी प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। उससे क्या होता है, आप देखते हैं एलर्जी की समस्या होती है, छींक आना, फिर तुरंत स्वास्थ्य बिगड़ने लगता है। तो जहाँ अत्यधिक प्रदूषित जगह है, पावर प्लांट है, फैक्ट्रियाँ हैं, वहाँ पर ये कण पाया जाता है। लेकिन इसके विपरीत जहाँ पर क्या है, अत्यधिक पेड़ पौधे हैं, जंगल है, पहाड़ है, नदी तालाब है, जहाँ ग्रामीण स्थान है, तो ऐसे जगह में कौन सा कण पाया जाता है, ऋण आवेशित एनायन। तो आप जैसे पहाड़ों में जाते हो, जंगलों में हम यदि जाते हैं, तो उससे वहाँ पर क्या होता है, मन सहज ही शांत हो जाता है ना, और हमारा स्वास्थ्य भी बढ़ता जाता है, अच्छा होता है। तो वही लाभ हमको कहाँ मिलता है, यज्ञ से। इसमें भी एनायन पार्टिकल्स निकलता है। तो आप घर बैठे ही कहाँ का लाभ ले सकते हो, हिमालय का, जंगलों का, पहाड़ों का, नदी के किनारे का लाभ आप ले सकते हैं। तो ये सामर्थ्य हवन में है। फिर ओजोन परत के क्षरण का बहुत बड़ा कारण क्या है? ग्रीन हाउस प्रभाव कैसे हैं, उसमें सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो पराबैंगनी जो रे है उसको जो रोकती है, जो, अ, ओजोन परत है वो रोकती है, लेकिन वो धीरे धीरे परतें क्या होती जा रही है, कमजोर पड़ती जा रही है ना, इन ग्रीन हाउस प्रभाव गैसों के कारण से। और इसीलिए गर्मी बढ़ती जा रही है। आज देखिए चारों ओर ग्लोबल वार्मिंग की समस्या बढ़ती जा रही है। अन्य जितने और मनुष्य के साथ साथ अन्य जीव भी विलुप्त हो रहे हैं ना, क्यों? उनका भी आहार क्या है? सबसे बड़ा हवा है। 24 घंटा ले रहे हैं तो 24 घंटा प्रभाव हमारे अंदर पड़ रहे हैं। ऐसी स्थिति में कोई परमानेंट साधन है कि ग्लोबल वार्मिंग है, जो प्राकृतिक आपदाएं आती है, उसके लिए भी कहा गया कि हवन करो। बड़े बड़े पहले हवन होता था कि नहीं होता था? अश्वमेध यज्ञ सुने हैं, राजसूय यज्ञ, वाजपेय। दक्षिण भारत में जाएं तो अभी भी सोम याग होता है और अलग-अलग और अनुष्ठान करते थे। वृष्टि यज्ञ, आप इधर गुजरात में जाएं, महाराष्ट्र, राजस्थान में, तो वहाँ वृष्टि यज्ञ करते हैं। बारिश क्योंकि बहुत कम होती है वर्षा वहाँ, तो उसके लिए फिर बहुत बड़ा कुंड बनाया जाता है, करीब 10 फीट ऐसे गोलाई में। तो अलग-अलग, अ, मनोकामना के लिए, अलग-अलग इष्ट कर्म के लिए ये हवन किए जाते रहे। तो संपूर्ण प्रकृति को बैलेंस करने का साधन क्या है? यज्ञ है। इसीलिए कहा अयम यज्ञो भुवनस्य नाभि। क्या कहा? अयम यज्ञो भुवनस्य नाभि ही, कि संपूर्ण विश्व का मूल आधार बैलेंस करने का आधार कौन है? यज्ञ है। और जैसे उदाहरण से हम समझें, जो छोटा बालक है, शिशु है गर्भ में, जिसका पालन पोषण हो रहे हैं, उनका पालन पोषण कौन करती है? किसके माध्यम से होता है? नाभि के माध्यम से होता है ना। तो वो हवन जो हम प्रतिदिन करते हैं, दैनिक हवन, उसको और कैसे हम पूरा लाभ लें, तो उसके लिए यहाँ पर अभी आप स्वयं अनुभव करेंगे, सीखेंगे। तो आइए अब हम इसको करते हैं। फिर हवन करने के पश्चात प्राणायाम भी करेंगे, सामग्रियों के बारे में भी हम जानेंगे कि कैसे ये अलग-अलग रोग अनुसार से रिसर्च बेस्ड ये सामग्रियां हैं और इस सामग्रियां अलग-अलग रोग में हमारे लिए कैसे उपयोगी है तो वो भी समझेंगे। तो अब हम प्रारंभ करते हैं दैनिक अग्निहोत्र, और ये आप स्वयं सीख सकते हैं और सीखना ही है क्योंकि आपको सिखाना है। फिर हमारे यहाँ परंपरा ही रही है, सर्वप्रथम पहले जानो फिर दूसरों को सिखाओ, बताओ, करो। तो आइए अब पुनः हम ओम का उच्चारण करेंगे, गायत्री मंत्र, और फिर इस अग्निहोत्र को, देव यज्ञ को हम प्रारंभ करते हैं। लंबा श्वास।
न जाने कितनों ने आहुतियां दी इन अमित्र रोगों के संतापों से। है वर्तमान भी आज दुखित, न पूछो भविष्य के प्रकोपों से। प्रत्युष पावनी होती जहां यज्ञानुष्ठान घर आंगन में, वहां मनुष्येतर सब झूमते शांति भरे सुख आनंद से। इदम हविर यातु धाना नदी फेन इमाम वहत, अर्थात जैसे नदी का जल जाग को बहा ले जाता है, वैसे ही यज्ञ में आहूत की हुई हवि सभी प्रकार के रोग, दोष, ताप, संतापों को वैसे ही बहा ले जाती है जैसे नदी जागों को।
यज्ञ भारतीय संस्कृति का मूल है।
तो आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा। भारतीय संस्कृति की अमूल्य विरासत यज्ञ की महिमा को जानने हेतु वैदिक चैनल पर प्रतिदिन प्रातः एवं सायं साढ़े ग्यारह बजे यज्ञ महिमा कार्यक्रम से जुड़ें। विशेष जानकारी हेतु संपर्क करें। मोबाइल नौ शून्य छह आठ पाँच छह पाँच तीन शून्य छह।